नमस्कार साथियों, आप सबका स्वागत है Career counselling की हमारी इस सीरीज में। Career counselling की हमारी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम डिप्लोमा कोर्सेज के अंदर diploma in medical laboratory technician के बारे में जानेंगे। इससे पहले बच्चों, हमारे यहाँ पे एक शब्द है पैरामेडिकल, इसके बारे में जानते हैं कि ये पैरामेडिकल क्या होता है। पैरामेडिकल को बोला जाता है सहायक डॉक्टर, सहायक डॉक्टर यानी कि वह व्यक्ति जो डॉक्टर की सहायता करता है या असिस्टेंट बोला जाता है, वो सभी व्यक्ति पैरामेडिकल स्टाफ के अंदर काउंट होते हैं। जैसे कि बच्चों आपने देखा होगा, आप किसी अस्पताल के अंदर जाते हो तो अस्पताल में जाने के बाद डॉक्टर आपको अलग-अलग लेबोरेटरी के अंदर भी भेज सकता है जांच के लिए। मान लो डॉक्टर ने आपको कोई दवाई दी और उससे आपके जो रोग था उसका निदान नहीं हुआ, उपचार नहीं हुआ, तो फिर आपको डॉक्टर कुछ टेस्ट लिख के देता है, वो आपको टेस्ट करवाने पड़ते हैं। आप लेबोरेटरी में जाते हो तो लेबोरेटरी के अंदर जो व्यक्ति ये टेस्ट करता है, यानी कि कहीं ना कहीं किसी अन्य रूप के अंदर डॉक्टर की जो सहायता कर रहे हैं वो व्यक्ति। और आज का जो हमारा चैप्टर है, जो विषय है, वो यही है। अच्छा, इसके बाद मैं अगर बात करूं, ऐसे ही अगर डॉक्टर आपको एक्सरे के लिए भेजता है तो जो एक्सरे करने वाला व्यक्ति होता है, यानी कि जो उस एक्सरे मशीन को ऑपरेट करने वाला व्यक्ति होता है, उसने एक्सरे में डिप्लोमा कर रखा होता है। इसी तरह डॉक्टर की सहायता के लिए जो नर्स होते हैं, कंपाउंडर होते हैं, ऐसे ही बहुत सारे जो सहायक हैं कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में, ऑपरेशन थिएटर की बात करो चाहे एनेस्थीसिया देने की बात करो, तो ऐसे विभिन्न जो डॉक्टर के सहायक होते हैं वो सभी न सभी किसी न किसी रूप में पैरामेडिकल स्टाफ के अंदर आते हैं। तो बच्चों, मेडिकल फील्ड का जो दायरा है ना, वो सिर्फ डॉक्टर तक ही सीमित नहीं होता। मेडिकल फील्ड का दायरा डॉक्टर से अलावा भी इसके अंदर बहुत सारे महत्वपूर्ण पद होते हैं और उन्हीं में से एक क्या है, पैरामेडिकल स्टाफ। तो आज की हमारे इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे सबसे पहले डीएमएलटी होता क्या है। What is DMLT, what is DMLT. अच्छा, डीएमएलटी मतलब diploma in medical laboratory technician. What is DMLT? तो देखो बच्चों, पहला प्रश्न तो हमारा आ गया what is DMLT. इसके बाद हम देखेंगे इसके अंदर एलिजिबिलिटी, यानी कि ये कोर्स करने के लिए हमारे पास क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, यानी कि हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में जानेंगे। अच्छा, एलिजिबिलिटी के बाद हम देखेंगे एडमिशन प्रोसेस, कि एडमिशन का प्रोसेस क्या रहता है।
अच्छा, एडमिशन प्रोसेस के बाद हम देखेंगे कि इसका ड्यूरेशन कितना होता है। ड्यूरेशन के बाद, इसको करने के बाद हमारे पास कौन-कौन से स्कोप होते हैं। तो इन सभी प्रश्न के साथ, इन क्वेश्चंस के साथ, प्रश्न के साथ हमारी ये वीडियो हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले व्हाट इज डीएमएलटी, यानी कि diploma in medical laboratory technician, ये होता क्या है? तो बच्चों ये एक मेडिकल साइंस की एक ब्रांच है, मेडिकल साइंस की एक ब्रांच है जो, जो क्लिनिकल, क्लिनिकल टेस्ट करने की काम करती है। यानी कि मान लो डॉक्टर ने आपको यूरिन टेस्ट के लिए भेजा या डॉक्टर ने आपको ब्लड टेस्ट के लिए भेजा, तो ये जो टेस्ट होते हैं उन टेस्ट को करने का काम जो होता है वो होता है बच्चों जो लेबोरेटरी टेक्नीशियन होता है उसका। यानी कि ये सारे जो टेस्ट है वो कौन करेगा? Laboratory technician. तो आपको पता चल गया कि व्हाट इज डीएमएलटी, यानी कि वो व्यक्ति जो यूरिन की जांच या ब्लड की जांच, ऐसी विभिन्न प्रकार की जांच करता है। आज बच्चों अगर मैं बात करूं तो ये जांच, ऐसे बहुत से रोग होते हैं जिनके उपचार के लिए ये जांच आवश्यक होती है। इन्हीं जांच के माध्यम से असली जो रोग होता है उसकी जड़ तक पहुंचा जाता है। तो उसमें सबसे बड़ी सहायता जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं लेबोरेटरी के टेक्नीशियन, क्योंकि डॉक्टर को भी बीमारी की जड़ तक पहुंचने के लिए कहीं ना कहीं इनकी आवश्यकता पड़ती है। दूसरा बच्चों अगर मैं बात करूं इस कोर्स के लिए आपकी एलिजिबिलिटी की, कि इस कोर्स के लिए आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, तो बच्चों आपने कम से कम टेन प्लस टू यानी कि दसवीं कर रखी हो, और वो भी पीसीबी या पीसीएम। पीसीबी यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, यानी कि भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान व जीव विज्ञान। इसके अलावा आप पीसीएम में भी कर सकते हो, यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और केमिस्ट्री और मैथ के अंदर, यानी कि भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और गणित में, और वो भी कम से कम 50% अंकों के साथ। अगर आपने टेन प्लस टू इन दो सब्जेक्ट्स के अंदर 50% अंकों के साथ कर रखी है तो आप इस डिप्लोमा के लिए एलिजिबल होते हैं, आप ये डिप्लोमा कर सकते हैं। अच्छा, और हाँ, मिनिमम एज होती है बच्चों इस डिप्लोमा को करने की 17 ईयर, और मैक्सिमम एज होती है 35 ईयर, 35 ईयर्स। अच्छा, एडमिशन प्रोसेस की बात करूं तो बच्चों इसके अंदर जो एडमिशन प्रोसेस होता है वो होता है मेरिट बेस पे।
यानी कि आपके ट्वेल्थ के परसेंटेज के हिसाब से आपको एडमिशन दिया जाता है। अच्छा, एडमिशन होता क्या है उन इंस्टीट्यूट की अगर मैं बात करूं तो जितने भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं या प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हैं, सभी ऐसा डिप्लोमा करवाते हैं, यानी कि diploma in medical laboratory technician इस प्रकार का डिप्लोमा करवाते हैं, तो आप कहीं से भी कर सकते हैं। बस फर्क सिर्फ पड़ता है बच्चों फीस का। अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से करोगे तो आपकी फीस कम लगेगी और आप प्राइवेट सेक्टर या प्राइवेट कॉलेज से करोगे तो आपकी फीस ज़्यादा लगेगी। तो ये सब डिपेंड करता है बच्चों आपके मेरिट बेस पे, यानी कि अगर आपके ट्वेल्थ में अच्छे प्रतिशत अंकों से आप पास हुए हो तो आप गवर्नमेंट कॉलेज से भी कर सकते हो, और अगर आपके नंबर अच्छे नहीं बनते हैं तो आपका गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन नहीं होगा, तो फिर आपको प्राइवेट कॉलेज से करना पड़ेगा, जिसके लिए आपको अधिक पैसा वेस्ट करना पड़ेगा। ये थी बात बच्चों इसके एडमिशन प्रोसेस की। इसके मैं बात बात करूं ड्यूरेशन की, तो बच्चों डिप्लोमा कोर्स की जो ड्यूरेशन होती है वो होती है दो साल की, दो साल की ड्यूरेशन होती है। अच्छा, इसके बाद अलावा अगर अपने बात करें बच्चों इसके अंदर स्कोप क्या होती है, तो बच्चों अगर आपने diploma in medical laboratory technician कर रखा है तो इसके बाद आपको गवर्नमेंट सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर दोनों में कई प्रकार के ऑप्शन खुल जाते हैं। गवर्नमेंट सेक्टर की बात मैं अगर करूं तो इसके अंदर आता है एम्स, एम्स आ गया, All India Institute of Medical Science AIIMS Delhi. इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो डिफेंस, जितने भी अपने डिफेंस हॉस्पिटल हैं उनके अंदर, इसके अलावा अगर मैं बात करूं रेलवे के हॉस्पिटल के अंदर, और जितने भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल हैं उन सब के अंदर गवर्नमेंट जॉब के रूप में आप अप्लाई कर सकते हो, या अलग अलग समय पे अलग अलग रिक्रूटमेंट आती है, उन रिक्रूटमेंट के आधार पर आप इनके अंदर जा सकते हो। अच्छा, इसके अलावा जितने भी निजी जो हॉस्पिटल हैं वहां भी आप अप्लाई कर सकते हो। ये बच्चों इसके अंदर स्कोप की बात। तो आज की हमारी इस वीडियो में हमने जाना कि डीएमएलटी होता क्या है, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या होती है। एलिजिबिलिटी में हमने क्या देखा, ten plus two with PCB and PCM और विद फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट मार्क्स। अच्छा, इसके अलावा एडमिशन प्रोसेस के बारे में जाना तो वो डायरेक्ट मेरिट बेस पे होता है। ड्यूरेशन कोर्स की दो साल होती है। ऐसे ही बच्चों जैसे आपने लेबोरेटरी टेक्नीशियन का डिप्लोमा किया है, ऐसे ही आप लेबोरेटरी टेक्नीशियन के अंदर बैचलर भी कर सकते हैं, और वो बैचलर होती है बच्चों तीन साल की। जहां डिप्लोमा दो साल का था वहीं बैचलर कितने साल की होती है, तीन साल की। तो इसके अंदर हमने क्या क्या देखा कि इसके अंदर स्कोप क्या थी, इसका एडमिशन प्रोसेस क्या था। ऐसे ही बच्चों अनेकों डिप्लोमा है पैरामेडिकल के अंदर। तो ऐसे ही हमने बहुत सारे डिप्लोमा, पैरामेडिकल डिप्लोमा के ऊपर अलग अलग वीडियोस बनाई है। तो आप किसी अन्य डिप्लोमा के बारे में भी जानना चाहते हैं तो हमारी अन्य वीडियो देख सकते हैं। धन्यवाद।